कि वेल्कम ओल टू मैं चैनल मिलवेड ओफ ठाकुर जी रादे रादे आप सब का ठाकुर जी के इस चैनल पर बहुत-बहुत स्वागत हैं अपने लास्ट वीडियो में मैंने आपको ठाकुर जी की ड्रेसेज, ज्यॉल्री और पगड़ी के शिंगार का समान दिखाया था जो कि सब हैंगमेट था आज के इस वीडियो में मैं आपको उसब मैटीरियल दिखाऊंगे इसको यूज करके मैं ठाकुर जी की सारी ड्रेसेज बनाती हूँ और इसके इलावा हम क्या-क्या आइटम्स और डिफरेंट यूज कर सकते हैं, क्या डिफरेंट फैब्रिक रहे हूं बाकी तो देखिए रेका अपना भाव होता है रेकी अपनी श्रदा होती है लेकिन जैसे ठाकुर जी को उत्तम से उत्तम कहते है न उत्तम से उत्तम अबस्तु जो है पहले ब्रगुवान को और पन करनी चाहिए, तो इसलिए मेरा यहीं हमेशी कोशिश रहती है कि मैं उत्तम से उत्तम चीज ठाकुर जी के लिए जब भी मैं कोई शॉपिंग करने जाती हूँ तो मेरा मन होता है कि मैं उत्तम से उत्तम उनके लिए खरीद हूँ तो यह देखिए यह एक मैंने आपको अपने लास्ट वीडियो में मातरानी की लास्ट में ड्रेस दिखाई थी जो कि यलो कलर से बनी हुई थी और मैंने आपको बोला था कि वो नेट सीक्वेंस का फैब्रीक है तो यह देखिए यह वही फैब्रीक है नेट सीक्वेंस का यह उस color की dress बन जाएगी, जैसे वो dress के नीचे मैंने yellow color की lining लगाई हुई थी, अब देखें जैसे मैं आपको दिखाती हूँ, अगर मैं इसके नीचे red satan लगाती हूँ, red satan की lining दूगी, तो इसका look कैसा आएगा, वो आपको idea हो जाएगा, यह देखें, यह हम लगा के बनाएग आपको लगाती हूँ, तो blue color से देखें, dress का look blue हो जाएगा, तो यह इसका सबसे बड़ा benefit इस fabric का यही है, कि इसका जो base है, वो transparent है, तो इसके नीचे हम जो भी base लगाते हैं, lining का, यह dress उस color की और बिलकुत different लगती है, आपको लगेगा हैं कि आपने same fabric से dresses बनाई हैं, आप नहीं अलग-लग आती है, तो यह मैंने आपको दिखाया, net का sequence वाला, इसी दिना से पहले में आपको पूरे golden collection दिखाती हूँ, कि golden में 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 पास क्या-क्या collection है, यह देखिए, ए golden में यह एक net आता है, यह बहुत heavy dress बनती है, इससे ठाकुर जी की, यह भी base color की है, इस अच्छे फैस जनमाश्ट मी पे, ऐसी हम dresses ठाकुर जी के लिए बनाते है, तो उसका look बहुत अच्छा आता है, यह देखिए, इसके नीचे भी आप जो अस्तर लगाएंगे, यह उसी का look देगा, तो यह भी एक fabric है, जो कि बहुत अच्छा है, हमला heavy में आपको दिखा रोस फ्लार्स बने हुए थे, यह पूरा all our work है, तो इसकी भी look बहुत अच्छे आती है, इसके नीचे भी जब हम कोई भी lining लगाते हैं, तो इसका look देखिए, जो आप lining लगाएंगे, इसका look बिल्कुल चेंज हो जाएगा, जिस color के लगाएंगे, तो यह बहुत अच्छे फैब्रिक्स हैं, जो heavy मतलब dresses बनाने के लिए मैं use करती हूँ, इसके इलावा जैसे कि आपको पता है कि आजकल गर्मिया चल रही है, तो summers में हम कोई silken या बनार्सी कपड़े के जो बस रहें वो ठाकुर जी को नहीं पहना सकते, तो इस season में हमें होता है कि हम net के फैब्रि या pure cotton की dresses ही अपने ठाकुर जी को पहनाती हूँ, तो यह देखिए net में कुछ है मेरे पास golden में, जैसे कि वह जो मैंने पहले आपको दिखा रहे थे, वह sequence work के साथ थे, यह golden जरी work है, net के ऊपर ही, यह golden जरी work है, इसके नीचे भी अस्तर जैसे उनके नीचे लगेगा, ऐसे यह देखिए, यह पूरा जाल है, एक इसके इलावा यह है, यह इससे भी heavy है, बड़ा है थ्वड़ा डिजाइन प्रिंट में, यह देखिए, इस तरीके से, तो यह fabrics है हम festivals के लिए ही use कर सकते हैं, क्योंकि regular में यह dresses regular में हम cotton के ही use करते हैं, तो यह देखिए, अब net में ही ह यह देखिए, बहुत अच्छा fabric है, यह भी, मुझे यह personally color बहुत पसंद है ठाकुजी के लिए, मैंने आपको अपने last video में बुताया था, और आप लोगों को excitation भी दी थी कि सबके पास ठाकुजी का यह color ठाकुजी के लिए होना ही जाए, क्योंकि यह ठाकुजी पर बहु अच्छा पर लिए रॉड़ी बनेगी तो यह रॉड़ी वली है, नेट और इसके इलावा देखिए, नेट तो बहुत आती है अब जैसे यह शैंडले नेट तो इसमें में रपस कई colors है ठाकुजी के लिए, कई dresses में बना चुकी हो और कई dresses में यह भी रहती है बने वाली य यह आपको magenta दिखाया है, यह थोड़ा dark magenta है बर उससे burgundy type का color है, यह देखिए, यह blue में है, यह red में है, यह peacock type का shade है, यह maroon है, यह सब शैंडले नेट्स हैं, अब इसमें एक शैंडले नेट में और प्ले नेट में क्या फरुक होता है, शैंडले नेट में देखो आपक आपको shining थोड़ी सी कहीं कहीं दिखाई दे रही होगी, इसमें क्योंकि बातले का जो है वो एक spring चली होगी है तिलने की, उसकी वज़ा से यह shining touch देती है, इसी में एक variety आती है, जो plain होती है, यह देखिए, यह plain है, और इसको देखिए आप, इसमें देखिए थोड़ा glitter है, तो यह plain में अगर लेनी हो, तो यह plain में भी आती है, plain में भी कई colors आते हैं, मेरे पास लेखिए, एक black color है, एक यह color है, और इसके इलावा यह, एक देखिए net यह भी आती है, यह भी बिल्कुल plain है, इसमें कोई glitter नहीं है, बट यह मुझे बहुत अच्छा print लगा था, तो इ आपको दिखाऊंगे कि कैसे यह बनने के बाद किती सुन्दर लगती है, यह देखिए, एक black net का, इसका print बहुत अच्छा है, यह भी मुझे बहुत सुन्दर लगा था, black saturn के साथ यह लगेगा, यह gray saturn भी लगेगा, contrast में तो बहुत अच्छा लगेगा, तो आने वले वी लगेगी, क्योंकि यह transi है, तो lining लगने के बाद यह बहुत अच्छा, contrast lining भी आप लगा सकते हैं, और same color की भी लगा सकते हैं, उसके बाद ठाकुर जी के वैसे तो कहा जाता है कि भवान पे black color के कपड़े नहीं पेनाए जाते, पर ठाकुर जी को black color बहुत पसंद है, मैंन पहले मन में यह एक शंका आती थी, कि पता नहीं ठाकुर जी को black color पहनाते हैं कि नहीं, पर मैंने वहाँ पे इस कौन में पता किया, तो उन्हों ने कहा कि वहाँ पे ब्रिंदावन में मिलती भी है, आपने देखा होगा, ठाकुर जी की black color की dresses मिलती हैं, और लोग लेके जा तो यह है, और उसके इलावा तो फिर plain nets आती हैं, जो कि आप सबने देखी ही होगी, इसमें कई तरह की colors आते हैं, मेरे पास तो काफी colors है, almost मेरे पास आरे ही colors है, देखे, एक net में आपको यह दिखा रहे हैं, जैसे यह तो single color में net आती है, market में easily available है, एक यह net आती है, इसको मैंने dye करवाया है, इसको 3D बोलते हैं, इसको मैंने 3 shades में यह dye हुई है, इसमें 3 shades है, देखे, सबसे पहले जैसे यहाँ पे है, magenta color है, उसके बाद, magenta color के बाद यहाँ पे यह color आ गया है, वो हलका सा, देखे, light pink हो गया है, यहाँ से dark होता होता फिर यहां आके light हो गया है लाइट पिंग हो गया है, मैं आपको दिखाती हूँ, बेस पे कोल के, ये एक है, ये देखिए, इस तरफ से ये ओरेंज था, ये ओरेंज कलर डाई हुआ है, उसके बाद ये दीरे-दीरे बीच में आके, लाइट कलर हो गया है, ओरेंज से हलका सा पिंकिश टोन में आना शु आप उसको जो है, ऐसे डाई करवा सकते हैं, 3D में, तो इसकी ड्रेस में आपको साथ शियर करूँगी, सबसे पहले नेट में आपके साथ इसी ड्रेस शियर करूँगी, क्योंकि ये ड्रेस बहुत बहुत अच्छी बनेगी, ये तो मैंने आपको कुछ फैब्रिक्स दिखा अपतार क्या दिखाने मुझा जाते हैं, मुझे तो इन पा सारे ही कलर्स अच्छे रखते हैं कि ये ने थे इकाल्र क्या अच्छा है्येत क्या बहूँ है मेरा थाश्य कैती हो मैं लिए तो इसके बाद मैं अपको दिखाती हूँ आप जो हो इस फैब्रीक को के साथ आप क्या यूज कर सकते हैं कुछ फैब्रीक अभी मेरा देहेगी आपको दिखाने बला पर त्यूकि यह वीडियो लंबा ना होजे इसलिए वह जो फैब्रीक है वह आपको मैं नेक्स में दिखाऊंगी यह देखिए अब इसके इलावा य इस फैब्रीक को हम कैसे डेकोडेट कर सकते हैं उसके लिए यह अलग लग लेसिस हैं दिखेए मार्किट में आप जहां जिस टी में रहते हैं वह आपको अलग लग तड़ा की लेसिस मिलेंगी जूर्णी कि बेखने के बाद आपको एक आईडिया हो जाएगा कि हम कैसे ड् लगने के बाद बहुत अच्छी है यह राए इसे निरी आ से निरेमिंगा मैं के लगा आ पर हुआ नीगा मैं यह लाई हूं ऐसा ब्लैक जो फैब्रिक है मेरे पास उसपर है के लिए लाई Amaez अले से ब Dak makes मैं मेरे पास यह ब्लैक मेंय मेरे पास यह लई है सिर्धान को कमभाईन करें मां यूज़ करूंगी को तक कि वह की ठाऊएगी और सुनदा यूज़ा देखिए यह बहुत अच्छी है रेशम थ्रेट से बनी हुई है यह जो मैंने आपको 3D वली अपनी दिखाई है फैब्रिक जो आपको मैं कह रही थी तो यह बहुत अच्छी लगेगी उसके इलावा देखिए हर तरह की नेट लेट जो लेस है वो हर तरह की आती है यह सिरफ और सिरफ आइडियाज है टिप्स है आपको अपना क्लेक्शन दिखा रही हो कि मैं क्या यूज करती है मेरे पास क्या है लेकिन आप अपने हिसाब से उस पर कुछ भी यूज कर सकते हो एक देखिए यह लेस मुझे बहुत अच्छी मिले थी मेरी फेवरेट लेस है बहुत प्यारी लेस है मैंने इसको भी यूज नहीं किया है तो यह जो किसी प्लेन कपड़े पर या गोल्डन पर यूज करोंगी तो इसका लुक भी बहुत इसके इलावा तहुत दखें यह बहुत बिलावे लेस इसके लिक यह है इसके लावा कूछ आती उसके लावा कुछ यह कृशती है यह प्लेन रिब्बं होते हैं यह एक इंची चॉड़े हैं इनको भी यूज करके हम नेट के साथ इनको यूज करके दिखाएंगे नेट चोली की जगा पे हम नेट का जैसे फ्लेर लगया होते हैं नीचे इसको भी हम जब गहदय के बाहर की तरफ देते हैं तो यह बाहर से इसका लुप बहुत अच्छा आता है इसमें यह यह लो है और और ऑरेंज है इसके लावा यह तो बहुत कॉमन है लेस आपने देखी होगी तो सब के पास होती ही है उसके बार ये पॉमपोम की लेस से आती थे उसमें golden तच नहीं था यह नहीं लेस आई है इसमें उन्होंने golden थोड़ा सा टच दे दिया है तो ये इसकी लुप बहुत अच्छी हो गई है ये देखें ये मेरे लेस है इसको मैं ऐसे पैचिस कट कर लूगी फिर इसको मैं ड्रस पर यूज करूँगी आने वली वीडियो में आपको इसका टुटोरियल बताऊंगी और इसको कैसे यूज करना है वह भी बताऊंगी इसके इलावा देखिए यह एक में लेस लेकि आई थी इसको जूमका ले लेस बोलते हैं मार्केट में वह भीयावतारत है कि जूमका लेस के नाम से आती है तो यह ऐसे बना हुआ है इसके अंदर देखिए यह नीचे इसके लटकने वाले ऐसे जूमके टाइप के हैं आप चाहें तो इसको ऐसे भी यूज कर सकते हैं लेकिन मैं आपको आने वाले इसको एक नए तरीके से आपको इसको यूज करके बताऊंगी तो आप मेरा आने वाले वीडियो में देखिएगा कि इसको हम कैसे यूज करके ड्रेस अच्छी बना सकते हैं एक मेरे पास यह लेस है एक यह देखिए इस टाइप की चौड़ी लेस है यह सिरफ आपको मैंने यूज करने के लावा फैब्रिक पी जो हमें अपनी जूगल सगार की जो ड्रेस बनाती हूं उस पर मैं यह सब मैटेरियल भी यूज करती हूं यह फॉर्म फ्लार आते हैं आजकल मार्केट में बहुत ज्यादा अवेलेबल है और हर कलर में अवेलेबल है तो देखिए जैस इलावा यह देखिए जैसे एक चेन आती है स्टोन चेन एक तो गोल्डन कलर में भी वेलेबल है और सिल्वर में भी बट यह नहीं आई थी मार्केट में मल्टी कलर गी तो इसको भी हम ना मैं बताऊंगे किस प्रकार से इसके पतली-पतल स्ट्रिंग जितनी भी हमें इसको यूज कर सकते हैं उसके इलावा यह सब बॉल चेन तो हैं आप दूझ गहरा है इंपको यह कि आती हैं तो यह भी उकूटपर लगती है यहाँ नेटलेस में यूज होती है तो बहुत अच्छी लगती है इसके इलावा यह देखिये एक पर्ले आती है इसमे पर्ल्स लगे होते हैं इसको पर्ल स्टोन चेन बोलते हैं I hope आपको दिखाई देखी होगी ये देखे इसमें पर्ल्स है तो इस तरीके से different different लिए देखें ये stone chain है silver में ये stone chain है इसको जो जब हम पास-पास में करके लगाते हैं तो ये इसका भी बहुत अच्छा लोग आता है इसमें भी कई colors है मेरे पास, आने वले वीडियो में आपको मैं इसका सब का collection दिखाऊंगी, तो आशा करती हूँ कि आपको ये सब जो है collection अच्छा लगा होगा, और समझ में आया होगा कि कैसे हम ठाको जी की, ये सब चीजों से हम ठाको जी के वस्तरों का और जूलरी का जो स मेटीरियल यूज होता है, वो से मेटीरियल दिखाऊंगी और उसके साथ टेप्स भी दोंगे कि कैसे हम उसको ठाको जी के शिंगार में और वस्तर बनाने में यूज का सकते हैं, ये हम सारी चीज़े आपको पहले इसलिए दिखा रहे हैं, ताकि जब एक पर आप ये सब च समझा, क्योंकि हाला कि पता सबको होता है, लेकिन एक बार जब ये मेटीरियल हमें पता होता है, तो उससे हम फिर हमें वो चीज क्लारटी से सामने आती है, तो मुझे आशा करती हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा, अगर मेरा वीडियो पसंद आया है, तो प्